कस्टमाइज Wallpaper या किसी भी तरह की HD Quality Printing के लिए किस तरह की प्रिंटिंग को प्रेफरेंस दी जाती है, क्या डिफरेंस होता है वेरियस टाइप ऑफ प्रिंटिंग में। दोस्तों, मार्केट में कुछ लोग सस्ती रेट में कस्टमाइज Wallpaper या फिर HD प्रिंट देने का दावा करते हैं और सस्ता भी इतना कि जितनी वो प्रिंट की कीमत बताते हैं उससे ज़्यादा तो प्रिंट की कॉस्ट आती है। तो सोचिए, क्या ऐसा संभव है या फिर इसके पीछे कोई बड़ा झोल है। आज इस वीडियो में इसी विषय पर डिटेल में बात करेंगे और जानेंगे असल में होता क्या है और क्लाइंट को कैसे बेवकूफ़ बनाते हैं ये लोग। नमस्कार दोस्तों, welcome to Shagun home decor. मेरा नाम Praveen Awasthi है और मैंने पिछले 18 सालों में हजारों घरों को खूबसूरत बनाया है अपने value for money print and decor product से। दोस्तों, अलग अलग टाइप की मीडिया की प्रिंटिंग के लिए अलग अलग टाइप की स्पेशलाइज्ड प्रिंटिंग मशीन्स होती है। रेगुलर या रूटीन प्रिंट जैसे फ्लैक्स, बैनर की प्रिंटिंग के लिए Solvent Printing होती है, बट Wallpaper या किसी भी HD क्वालिटी की प्रिंटिंग के लिए Eco Solvent Printing या यूवी प्रिंटिंग प्रायोरिटी होती है। इनमें डिफरेंस समझें तो इनके मैकेनिज्म में भी डिफरेंस होता है, और जैसे कि हेड्स में हो गया, साइज में हो गया, प्रिंट स्पीड में है, बट एक जो मेजर डिफरेंस होता है वो होता है इनकी Ink का। फ्लेक्स प्रिंटिंग के लिए Solvent Ink काम में ली जाती है। बेसिकली Solvent Ink जो है वो एक लिक्विड केमिकल होता है। जैसे ही इस लिक्विड Ink से किसी मीडिया पर प्रिंटिंग करते हैं तो ये जो केमिकल है वो इवेपोरेट होने लगता है। ये जो केमिकल है वो लिक्विड टू गैस हो जाता है और इस लिक्विड केमिकल के Colour पिगमेंट पीछे जो है छूट जाते हैं। ये पिगमेंट्स मीडिया से बॉन्ड हो जाते हैं। Solvent Ink के इसी फॉर्मेशन में लिक्विड केमिकल की मात्रा ज़्यादा होती है और पिगमेंट कम। प्रिंटिंग के समय लिक्विड अपनी जगह से थोड़ा सा फैलता है, जिसकी वजह से शार्प प्रिंटिंग नहीं आ पाती और इवोपोरेशन के बाद केमिकल की स्मेल भी पीछे रह जाती है। अब बात करते हैं Eco Solvent की। Eco Solvent Ink में 95% Colour पिगमेंट्स ही होते हैं। इससे क्या होता है कि केमिकल ना होने की वजह से इसमें किसी भी तरह की कोई स्मेल नहीं होती है। प्योर पिगमेंटेशन के कारण इसकी Ink फैलती भी नहीं है। उससे क्या होता है कि इसकी शार्पनेस और इसकी ड्यूरेबिलिटी दोनों बहुत ज़्यादा होती है। अब चूंकि ये प्योर पिगमेंट है तो इसकी Ink की कॉस्ट भी Solvent Ink से ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा होती है। ये पूरी तरह से इको फ्रेंडली Ink होती है और Eco Solvent की इन्हीं सब खूबियों की वजह से हर बड़ी कंपनी, हर बड़ा ब्रांड अपनी ब्रांडिंग के लिए Eco Solvent को प्रीफर करता है।
ये देखिए, ये एक प्रिंट है, आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा। अब मैं सेम इमेज की एक और प्रिंट दिखाता हूँ, ये देखिए, और अब बताइए कि कौन सा प्रिंट बेहतर है। एक्चुअली क्या होता है कि जब तक आपके सामने कोई ऑप्शन नहीं होता, कोई चॉइस नहीं होती, तब तक आपको अवेलेबल प्रोडक्ट ही अच्छा लगता है। आपके सामने कंपेयर करने का कुछ होता ही नहीं है। बट जैसे ही आपके सामने ऑप्शन आता है, आप आसानी से कंपेयर करके बता सकते हैं कि कौन सा बेहतर है। ये SOLVENT Print है और ये Eco Solvent Print. अब कुछ भाई लोग क्या करते हैं कि जिस मीडिया पर HD प्रिंट होना होता है वहाँ पर भी सस्ते के चक्कर में SOLVENT Print करके अपने क्लाइंट्स को दे देते हैं। क्लाइंट्स के पास कंपेयर करने का कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता तो वो इस झोल को समझ नहीं पाता। तो आगे से जब भी आपको कोई सस्ते का ऑफर दे तो एक बार सोचिएगा ज़रूर। प्रिंट एंड डेकोर से रिलेटेड इसी टाइप के लेटेस्ट जानकारी भरे वीडियोस के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो पर Like एंड Comment ज़रूर दें। कीप वॉचिंग, कीप शेयरिंग। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग डेकोर वीडियोज़ के साथ। जय हिंद, थैंक यू।